प्रभू, राम, देव, भगवान, अल्ला, खुदा, इश, आदी, नाम एक ही शक्ति के हैं। वो कैसा है, कहा है, कैसे मिलता है, किसने देखा है। ये प्रश्णवाचक चिन, पूर्ण रूप से हटाने के लिए अवश्य सुनिये जगत गुरू, तत्व दर्शी संतराम पाल जी महराज के अम्रित वचन, सर्व पवित्र धर्मों के पवित्र शास्त्रों के आधार परूर बोल्या करके उसने, वो बहुत कीमती होती थी, एक एक दोर मिलेगी, और पांच-पांच-पांच असर पी एक टाइम पर मिलेगी, सारी महराख होंगा, फिरे नवेच का ठाट कर अपना, मेरे पास आएंगे, वह अलूर जे लंगडे, बिमार, समार, मरीज, उजीतने भी हो थे, वह से सारे आँख दिये, तो कहते हैं, 64 ल जी बाहर गूमने के लिए, सुबह निबटने के लिए बाहर निकले, तो देखा दुनिया, जहां तक देखा है, मनुशी मनुशी नज़र आ रहे, रविदास जी ने पूछा भी, तुम कैसे आई हो मापुरसो, और रविदास जी पहले कांसी के वा लोगों ने, औरों ने भी बहुत कूछ लिया था, तो वो संत जन जो आमंतरित किये हुए, आई हुए थे, वो कैने लगे कांसी के लोगों तुम कौन सी दुनिया में रहते हो, तुम्हें पता नहीं, और हम इतनी दूर से चल कर आगे हैं, कि कबीर यहां बंडारा कर रहा है, कबीर बंडारा कर र रविदास जी ने पूछा, कोई तुम्हारे पास पत्र हैं, कहां देखो, यह पत्र गई, हम वैसे नहीं आते हैं, किसी के हैं, बिना मुलाई, रविदास जी तो वापस आगे है, आके कबीर साहिब की जोपड़ी में पहुंचे, के सब्गरो, आज तो कांसी ट्याग नहीं पड़ेगी अपने को, आज तो हद हो लिए, कबीर साहिब ने का, क्या बात होगी, रिसीव, आज जो संत्जी बैठो, क्या बात होगी बगत, कि वगवान, आपके नाम की जूठे पत्र लिखे वें, नक नकम्यान है, और पना जाने कितनी दुनिया आ रही है, यह वगवान जहां तक देखो, इनसान, इनसान, सब के पास चिठिया हैं, और कहते हैं, कबीर साहिब बंडारा करेंगे, प्रमात्मा ने कहा, रविदास आजा बैठ जा, और कुंडी लेला, आप हां बाहर नहीं निकलेंगे, और भई, आज का दिन पूरा करनू, रातने मैं अपने बच चवबगत जनाब, रविदास ची बैठ गे, कुंडी लाली अंदर की, उधर से सिकंदर लोधी के पास भी, उसके सेक्ट की पीर ने, क्योंकि सेक्ट की एड ओफ दी डिपार्टमेंट सा मुसल्मान दर्म का, उसने भी पता लग गया, उसी की सला से सारा ये काम हुया था, ह अब गुरुदेव भंदारा कर रहे हैं, तो सिसने ताना ही था, सिकंदर लोधी बोला, हम होसे चलेंगे, सेक्ट की ही चाता था, कि सिकंदर एक बार चले, और वहां कबीर साहब पाएगा नहीं, ये बहुत इसका महिमा का परसंसक बना हुआ है, पता लग जाएगा ये कैस वो संत है, क्योंकि ही सेक्ट की इर्षा करते थे, और कबीर साहब को नीचा दिखाने के ही दाओ में रहते थे, सिकंदर लोधी जी सेक्डों सैनिकों को साथ लेकर अंगरक सक्कों को हाथी पर बैठ कर कासी पहुँच गया निश्टि दिन को सुब शुबर, वहां देखा कि वहां पूछा भी कोई, यहां, वहां क्या देखा, परमात्मा ने क्या किया, कबीर साहब वहां बैठे हैं, और रविदासी भी बैठे हैं, सारा परिवार अपना काम लग रहा, अंदर बैठे हैं, तो परमात्मा ने अपना दूसरा रूप बनाया, और सत लोग पहुँचे कबीर साहब और सब जगह भंडारा शुरू कर दिया और स्वम एक केसो नाम का बंजारा अपना रूख दूसरा बना गए परभू और केसो नाम रख गए और वैठी के एक टेंट न्यारा ला गए सिकंदर लोधी ने पूछा वही ये भंडारा चल रहा है गुर्देव कहां पर है कबीर साहिब कहां है कबीर परभू कहां पर है अब खाने वाले कहने लगे अमने तो पता नहीं कबीर कहां है लेकिन यहां की विवस्था ये विक्ती कर रहा है तो इस टेंट में बैठाए अब सिकंदर लोधी उस केसों के पास पहुंचे प्रभू के दूसरे रूप के पास सिकंदर जी ने पूछा कि आप कौन हो भगवान क्यों नहीं आई यहां पर कहां है वो कभीर साहिब कहां पर है तो केसों रूप में केसों बन जारे ने कहा कि मैं शिकंदर बोजी ने पूछा कि आप का क्या नाता है प्रबूसे शिकंदर उसने केसो ने कहा केसो रूप में जो बंजारा बुनकर आए थे कि कबीर साहिब मेरे पगड़ी बदली आ रहे है और मेरे पास एक पत्र गया था उनका संदेशा पहुँचा था कि एक छोटा सा बंढ़ारा है को सामान लेते आईएगा मैं अपने दोस्त के इस बंढ़ारे में सामान लेकर आया हूँ और ये सब विवस्ता मैं ही कर रहा हूँ उन्हीं क्या देशता है अब लोग सुन रहे थे राजा के साथ तो सैंक्ड़ों और भी कठे होगे राजा आ गया भी क्या बात होगे इनकी और सेख तकी और वो दूसरे भी वहाँ के जो दुखी थे बगवान थे वो भी खड़े थे गुरू और पीर दोनों पर माजब केसों ने ये कहा कि छोटा सा बंडारा देने के लिए कुछ सामान की आदेश वे थे मैं लेकर आ गया हूँ अब उनके जश्यर चकर काटन ला गया गया कि तिनों बड़े बंडार जां ठारा लाख अदमी एक समय खाना खाँ और उसको छोटा सा बंडारा कह रहे हैं वो तो खिसगे पर सेख तक ये नाड़ी था सिकंदर लोदी ने कहा कि वगवान नहीं आई याँ पर केसों ने कहा कि उनका दास बैठा है उनकी मौज आएंगे तो बाज जाएंगे मौज है मालिकी कभी आओ तो सिकंदर लोदी ने सुचा भी साइब के दर्सन किये बिना तुजी लाग गए नहीं मन नहीं लगेगा कहा कि मुझे उसका घर्म का स्थान का है मुझे बताईएगा एक विक्ति उनके साथ क्या राजा हाथी पर बैटकर कभीर साइब की जौँपड़ी पर पहुंचा हाथी से नीचे उतर कर दर्वाजा खट-कटाया रवीदास जी कहन लगे वगवनी ये तो यहां भी आगे दिखें अब यहां पर पहुंच चुके हैं कभीर साथ ने कहा रवीदास दर्वाजा मत खोलना देखी जाएगी शिकंदर लोधी ने कहा कि दर्वाजा खोलो परवर्दिगार दर्वाजा खोलो भगवन मैं सिकंदर लोधी दिली का बाद साथ का दास बोल रहा है बार से कहा अंदर से प्रमात्मा ने आवाज लगाई कि राजन आज रात रात मैं आज दिन दिन यहां पर रहूँगा रात को अपने बाल बच्चों को लेकर मैं किसी कहीं और चला जाओंगा दूर पर भूए मुझे जीने नहीं दे रहे मैं कहता हूँ भली ये मानते हैं बुरी अब सब मेरे पीछे पढ़ चुके हैं जन जन को मेरा दूस्मन बना दिया है और मेरे पास आहर कराने को परिवार को भोजन नहीं है और मेरे नाम जूटी चिठी लख दी है राजन और ठारा लाख विक्ती मेरे दौर पर आगे है अतित्थी आई है मैं कहां से बाहर कराऊं मेरी बेज़ती करवानी है इनोंने सिकंदर लौदी कहता है वगवन ार रख ए, परमेशवर वहां तो जयाजैकार हो रही है, आपकी आपने बंडार बर रखे केसो नाम का बंडार आपका दोस्त वां पहूंच चुका है और आपकी जयाजैकार हो रही है, जो भी कोई त्श्व करते हैं, खादे जो, वेजिटेरियन दो खाने की उनको हर चीज़ मिल रही है अपर गो और आपके दरसना भी लासी वो देख रहे हैं वहां के आने वाले बगजन के कहा हैं वो परमात्मा कहा हैं वो कबीर एक बार दरसन तो करने जिनों ने ऐसे ऐसे मोहन भोजन हमें कराए है शिकंदर लोदी ने कहा कि मुझे एक बार दरसन तो दे दो मालिक माँ आपके दरसन कर लो तब परमात्मा ने कहा रविदास खोल दे दर्वाजा अब जो हैं दर्वाजा खोला शिकंदर लोदी ने डंड़ोत परनाम किया अपने परमेश्वर के चरणों में मुकट समेथ और चरणों में सिर्क कहने लगे परमात्मा एक बार दर्सन दे दो बहुत लोग आपका इंचार करें ये परमात्मा ऐसा भंडारा ऐसा सिस्टेमेटिक इतना प्रेम से भंडारा चले आप रोगो देखते ही आनन्द आते हैं आपकी जज्यकार हो लिए परमात्मा कुटिया से बाहर आए बाहर आए तक कहते हैं आसमान से फूल बर्सन लगे उस परमपिता के उपर आसमान से फूल बर्सन लगे सुगंदित फूल रविदास जी चावर करते हुए अपने परभू के साथ पीछे हो लिए सिकंदर लोदी ने अपने हाथी के उपर एक रूम बना दिया करते थे राजा के रिष्ट करने का उसमें चारों तरफ दरवज़ा होता था वो चारों तरफ का दरवज़ा खोल लगा उपर रखवा दिया चारों तरफ से खोल दिया उसको और परमात्मा को अपने हाथी उस अपने ही हमबारी में बठा कर उस रूम में बठा लिया और साथ मरविदास्टी को बठा लिया और कहा राविदास्टी से कहा कि मुझे दे दो सेवा चवर मैं करनो अपने भगवान पर आप तो रोज ही करते हो और सिकंदर लोजी अपने भगवान पर अपने प्रभू पर चवर करता हुआ और सारे बजार मह गुमा दिया को देख रहे हैं ये कौन है कि यही तह कबीर ये राजा चवर किस पर कर रहा कि ये कबीर पर चवर कर रहा कबीर पर महातमा पर कर रहा है दुनिया देख रही है जजज़कार हो रही है सारे मेडियम गुम कर और फिर आ जाते हैं जहां पर केसो रूप मह पर महातमा दूसरे डबल रॉल में बैठे थे अब केसो जो ही केसो ने एक वक्ती भेजा के बगवान को कबीर साब को बला ला लो इस टेंट मा आ जाओं है जो ही वो बलाने गा तो कबीर साब जो वहां पहुंचे उससे पहले एटोमेटिक भी कहते हैं एक तकत आगया आकास ताए है अपने आप उस पर बिलकुल सफेद सद्दरागी गद्दा बिच गया और इतनी सुंदर स्टेज बनगी परमात्मा की वहां विराजमान होने की उस पर जा का परमात्मा विराजमान होगे दूसरी तरफ केसो रूप में बैठी हैं दूसरी एक तरफ वो स्वम कभी रूप में बैठी है और कहते हैं आठ पैर तक 24 गंटे तक तर्चा चलती रही परसन करता है केसो उतर देते हैं परमात्मा अब उन निकम्मों ने तो किया था भगवान के साथ बेजती करने के लिए भगाने के लिए और उस तर्चे को देख कर सुनकर उस्तव अग्यान की गोस्टी को कई हजारों नोप देश लिया परम पिता कभीर परमेश्वर से त्याग दिये वन नकली गुर्वों को अब सुबह समापन हुआ बंडारा तीसरे दिन बंडारा समापन हुआ सब बंडारों ने सब अपना समाण समेटके और बैलों पर डालके प्रस्थान कर दिया संकेत कर दिया केसो रूप में कि आप चलिए मैं आ रहा हूं अब सब लेकर के वो बैल और बंडारे वो जमाने वाले भी सत लोग से हंसाय थे और सत लोग से हूँ आहा राया था नठारा लाख आदमियों की विष्टा सरकार करके दिखा जो दो गंटेंगे वीतरे और वो जो मांगे हल्वा कचोड़ी पकोड़ी खीर खांड सब कुछ पूरी मांडे सारे दर दिया परमातमान आ गए और एक असर फी पांसर फी साथ में एक कंबल यानि दोहर सिकंदर लोजी खड़ा था साथ में केसो खड़ा है परमातमा खड़े हैं केसो रूप में परफु खड़े हैं और भी दर्सक सेंकडों की संक्या में सेंक हैं दर्सक भी खड़े हैं क्या देखते हैं कि दरिया को पार करना था उन बहलों ने और दरिया अपने फुल सवीम पार बहुत तेज बह रहा था गंगा को पार करना था अब क्या देखा कि गंगा बिलकुल इतना पानी हो गया जैसे गुटनों पानी होता है और वो बैल और बंजारे पार होते ही वो फिर फुल सुम्पा होगी फुल बरगी अब वो देख रहे हैं उस गंगा के साथ ही सत्संग हो रहा था समागम तो फिर देखते हैं कमाल की बात है एकदम गंगा इतने डाउन होगी ये एकदम फिर फुल आगी इस पर तो विशेज ध्यान नहीं दिया फिर देखा भी बनजारे गई केसों से कहा सिकंदर ने कि वो तो बहुत दूर चले गए होंगे आपके बनजारे आप दूर दूरी बहुत हो जाएगी आपने जाना नहीं तो उसने देखा कि कहा चले गए देखा तो बंजारे नावैल कुछ भी दिखाई ना दिया नहीं तो ठारा लाक बैल रचलें नो लाक बैल का लाइन लग जा तो चार किलोमेटर में पूरी ना होए और बहुत दूर तक दिखाई दिया करते हैं दोमेंट के बाद ना बंजारे दिखे ना वैल दिखे और केसो कहता मुझे दूर नहीं होती मुझे देर नहीं होती वहाँ से केसो रूप कबीर परमातमा मसमा गया वहाँ अकेले कबीर परमेश वरेगी बोलो सट गुर देव कीजे अब सेख तकी क्या कहता है वो निकमी आत्मा सिकंदर लोदी ने कहा कि देख सेख तकी आपने देखे बंडारे मेरे गुरु जी के सेख तकी कहता है ऐसे बंडारे हम सौ कर देए हाँ ये क्या बंडारा दिया है तो महोचा किया उसने महोचा कहते है जो मजबूरी में किसी के कहने से जैसे कोई बुड़ा मर्जा उसका काज कूज करिया करें मजबूरी ही हो जा उसमें कपड़ा मंगाया करें एक अंगोचा लईए साल आगरें पतला सा उसमा कार पार दिखाए ऐसा सुमान गटिया पटिया सा लाकर रख्या करें मजबूरी शी में जो करते हैं वो महोचा होता है और जोनार यग होती है जो खुशी में की जाती है या कोई पूतर हो जाए वो कोई सब विशयस कोशी हो जाती है उसमें यग जोनार करते हैं वो खुले हाथ ते खरषा करते हैं तो प्रमात्मा आदने गृपदा साहिब जी कहते हैं उस प्रमेश्वर की उस बंडारे को देख करके पुन्यात्मा बड़े लोग महनात्मा तो कह रही थी वह कती जोनार कर दिया यानि जो मांगे वही दे रहे थे ऐसा भंडारा नहीं देखा और सेखदकी जैसे निकम्यात्मा उच्छे वो कहते हैं क्या किया इसने महोचा सा किया है ऐसे मैं सो कर दू तो आदरनिय अ गरिबडास साहिब कहते हैं कोई कहे जगजोनार कई है कोई कहे कहे महोचा और बड़े بड़ाई करते हैं भाई Доuçा महान आत्मा ही बड़ाई कर सकते है और ऐरसालू उच्छी आत्मा है तो हमेशा गाली ही काड़ा करते है जब उसने ये सबन कहाना कि इसे इसे सैकड़ों कर दूँ मैं क्या जाना जाने क्या कर दूँ इसे ने क्या किया महोचा किया है कहते हैं उसकी जबान बंध होगी गुंगा हो गया शेक तकी की जबान नहीं उठी उसके बाद वो कती गुंगा हो गया बैरा होगया कान न सुनाई नहीं दे रहा अब प्रमात्मा कहते हैं ऐसा जुलम कहां रखा ये दगत जमी असमान प्रमेश्वर ने कुछ नहीं कहा उसको लेकिन अपने कर्म इतने विगाड़ दिये जिसका उसको परतीफल वहां मिल गया तो यहां प्रमात्मा कहते हैं साइं इतना दीजिये जिसमें कुटम समावे हम भी भूखे ना रहें एतिथी ना भूखव जावे अब प्रमात्मा के अतिथी ठारा लाख आए थे अठारा लाख अतिथी थे और गर्मे आटा नहीं था स्याम का अब वो आतिथी अठारा लाख तीन दिन तिक छुका दिये उस प्रम प्रमात्मा कहते तुम ऐसे रहनी करके देखो मेरे उपर विश्वास करो और आने दो कहते कलपे कारण कौन है कर सेवा निकाम सेवा मेन पूजा निसकाम मत मांगए रोज बगवान ते तू आन दे समय मैं दूँगा तुझे कहते कलपे कारण कौन है कर सेवा निकाम और मन इच्छा फल देऊंगा जब पड़े मेरे ते काम अब वहां काम प्रमात्मा का रोल था जैसे अभी आपने सुना था वहां बैन के लिए जो लौन भी माफ कर दिया उसका वहां प्रमात्मा का काम था क्योंकि वहां रो रो रही थी ये बगवान एक चुटा से दो एक कमरा एक रुसोई बनी या भी सरकार की एड़ से लिए बारा ला बारा हजार रुपे मेरे पता सारी उमर ना उतरे और दो साल तीन साल उसने नाम लिये नुए दो डाई साल नाम लिये विचारी ने तो वहां धनी अपने का विश्वास ऐसा तूट था उस लड़की का क्योंकि सुरू से हुआ से धंक से लगी तो ऐसे ही प्रमात्मा कहते हैं कलपे कारण कौन है कर सेवानी काम तो कर निसकाम भाव से यानि बगएर इच्छा के तू बक्ती करता रहे और मन इच्छा फल देंगा जब पड़े मेरे ते काम जब इस वर से काम पड़ेगा कहते हैं आन दे वो रोल मेरा तो मुझे पहले हाहकार मचा बैठते हो उस टाइम को आने दो मुझे सब उपरेशन का पता है कौन सा कैसे करना होता इस परकार पुन्यात्मा हो आप इन कथाओं कथाओं से सीमित मत रहना इस्वास करके देखना अपने प्रम्पिताब है आपका बेड़ापार होगा और अपके पूर्ण उधार होगा बोलो Satguhrदी आप जैसे हम परती हो आया है आया है बन जारा के सो आया है कासीलायामाल अपारा के सो आया है नो लख बोड्डी बरी बिसंबर नौलक बोड़ी वरीवी संबर दिया कबीर भंडारा केसो आया है यह इसी के संदर्ण है कि वो परमात्मा केसो रूप बनाकर स्विम ही आये थे और नौलक बोड़ी बैल सामान लाद कर रहे थे और अपने अपने आपी दास बने थे और ऐसे भगत रूप में कहते हैं मैं भगत की ऐसे रक्षा करता हूँ ऐसे मदद करता हूँ मैं ऐसे अपने बच्चे के साथ रहता हूँ तो तुम इतना विष्वास रखो और जो मैं दे रहा हूँ उसमें सीमे उस पर तुम परसन रहो उसी पे तुम राजी रहो कि मैं जो कर रहा हूँ वो तुमारे लिए सही कर रहा हूँ और कभी कोई ऐसी आठ डास आओगी फिर देखिये मेरे आथ आप खड़े खड़े देखते रह जाओगे वगवान यू होया तो है कैसे मेरे मालिक सोपनमा नहीं सोच सकते वो काम आपका कर देगा इसलिए प्रमात्मा की ओट लिया करते है कि हमारे उपर आने वाली आपतिया हलकी होकर टल जाए अब आपको परभू मिल गया है रस्ता मिल गया पर यह वो समय कितना आएगा आपको यह विस्वास हो जाएगा यह कभीर परमात्मा है उसके बाद आपकी यह विस्वास हो जाएगा जिस्ते आपको यह विस्वास हो जाएगा कि सच्मुच यह कभीर परमात्मा है यह पूर्ण ब्रमे और फिर ये मंतर ये आपको रोजलाब दिया करेंगे ऐसे आपका 101 पीडी का उद्धार इब होगा बोलो सत्गुर्देव उन्नात्मा उन्ने कल स्याम के सत्सिंग में सुना था कि प्रमात्मा कौन है कैसा है वो कैसे मदद करता है अपने उत्तम भगत की उस प्रमेश्वर ने एक अपने आप ही एक लीला की हमें ये दर्ड विस्वास कराने के लिए यदि आप मेरे की तरह अपनी पूरी शर्दा प्रमात्मा के अंदर लगाओगे तो जैसे अठारा लाक विक्तियों का तीन दिन तक आहर करा दिया प्रमेश्वर ने ऐसे ही प्रमात्मा आपके साथ अनहोनी कर देगा हम साधनाए ठीक नहीं करते हैं हम प्रमात्मा पूर्ण से प्रिचित नहीं है इस करके हम अपने मनमानी पूजाएं करते हैं जो सर्वसद्गरंथों में मना किया है पूटर गीता जी अध्धाय नंबर 16 के मंतर 23 वे 24 में निरने दिया है कि जो मनमानी पूजा करते हैं सास्तर विदी को त्याग का जो मनमाना आचरन अर्थात मनमानी पूजा करते हैं उनको ने तो कोई सुख पराप्त होता है ने ही कोई सिद्धी होती है और ने ही उनका कोई परमगती होती है इसलिए अर्जुन भक्ती मारग में जो करने योग करम हैं और जो त्यागने योग हैं उनके लिए सास्तर ही परमान हैं उनी से निसकरस आपने का दिये उन्ही के अधार पर साधना कीजिए तो वो ग्यान परमेश्वर ने स्वेमी आकर बताया है वही स्वेमी तत्वादर्सी संत बनते हैं सद्गुरु जिशे कहते हैं और वही हंस बनते हैं वही परमात्मा बनते हैं वही एक दास की भूमिका करते हैं तब हमें एक गाइड लाइन देते हैं ताकि हम उनके पज चीनों पर चल कर अपना आत्म कर लण करा सकें। और वही प्रमिश्वर श्वयम आते हैं फिर अपने कोई दास भेजते हैं जो उन्हें की सक्ति प्राप्त होता है। उसके अतिरिक्त जो भी हम अभी तक साधनाएं देखते या सुनते थे चाहे हमने वो कितने सिद प्रुस लगते थे चाहे उन्होंने परवतों को भी उठा लिया था चाहे उन्होंने सातों सागरों को भी पी लिया था चाहे उन्होंने सोने के पहाड भी बना दिये थे चाहे साहिब कबीर आजा आत्म तो ए पुकारती तेरे हाथ में चाब भी हुसत गुरुसत लोक दुआर की साहिब कबीर आजा आत्म तो ए पुकारती तेरे हाथ में चाब भी हुसत गुरुसत लोक दुआर की बाइस लाख वरस तपकी ना एक तपस भी करन कहाया तपसे राज राज मदमन में नरक ठकाना पाया सिर धुन धुन के पच्छताया या थी बजी आर की तेरे हाथ में चाब भी हुसत गुरुसत लोक दुआर की योग विधी से सुख देवर्शी तिन नोक फिर आवे उड़ा फिर पक्सी की तरियां नई मोक्ष दवारा पावे हठ योग विधी से सुख देवर्शी तिन नोक फिर आवे उड़ा फिर पक्सी की तरियां नई मोक्ष दवारा पावे हठ योगी भव बठ का खावे न पावे युकती सब अदसार की तेरे हाथ में चाब भी हुसत गुरुसत लोक दवार की साहेब कबीर आजा आत्मा तोहे पुकारती तेरे हाथ में चाब भी हुसत गुरुसत लोक दवार की पाँच वक्त न्यमाज गुजारे करें स्याम को खोना बिना बंदगी बोक बनें रहें जुनम जुना पाँच वक्त तो न्यमाज करें फिर करें स्याम को खोना बिना बंदगी बोक बनेंगे रहें जुनम जुना खर देही धर अपला तो नाव मिटी दोव कुमार की तेरे हाथ में चाग भी हो सत गुरु सत लोग दुवार की साहेब कबीर आजा आतमा तो ये पुकारती तेरे हाथ में चाग भी हो सत गुरु सत लोग दुवार की वेद पुरान सास्तर पढ़ते कथा करें चतला के गिता जी का सारे सुना में ये मिठी बात बना के मा भारत रामायन समझा के कथा करें उस काल करतार की तेरे हाथ में चाग भी हो सत गुरु सत लोग दुवार की साहेब कभीर आजा आत्मा तो ए पुकारती तेरे हाथ में चाग भी हो सत गुरु सत लोग दुवार की तीरत वरत साद ना करते आसा चारों दाम की कोट यग अस्वमेग कर ना जाने महिमा सत नाम की नाम बे ना बे काम की ये संपती सनसार की तेरे हाथ में चाग भी हो सत गुरु सत लोग दुवार की साहेब कबीर आजा आतमा तो हे पुकारती तेरे हाथ में चाग भी हो सत गुरु सत लोग दुवार की राबिया रंगी हरी रंग में कैसी जीव दया दरसाई केस उखाडे वस्तर उतारे एक कुतिया की प्यास वुजाई राबिया रंगी हरी रंग में कैसी जीव दया दरसाई केस उखाडे वस्तर उतारे एक कुतिया की प्यास वुजाई मंजलतीन मकाले आई वा थी प्यासी दिदार की तेरे हाथ में चाबी हो सत गुरु सत लोग दुवार की साहेब कबीर आजा आत्म राबिया से वही बनस्वरी फिर गणका ख्याल बनाया गणका से फिर वही कमाली तेरा इसर ना पाया सरन आपकी माननद आया थी प्यासी दिदार की तेरे हाथ में चाबी हो सत गुरु सत लोग दुवार की सेख फरिद ने वरस दुवार से तप किया अति भारी रक्त मास और चाम सुखाया ना हुई अलग से यारी शेख फरिद ने वरस दुवार से तप किया अति भारी रक्त मास और चाम सुखाया ना हुई तेरे हाथ में चाबी हो सत गुरु सत लोग दुवार की साहेव कबीर आजा आतमा तोहे पुकारती तेरे हाथ में चाबी हो सत गुरु सत लोग दुवार की गोरक नाथर दी सिदी में फुल्या नहीं समावे मुर्दे तको जीवित करके काल भगती दरडावे गोरक नाथर दी सिदी में फुल्या नहीं समावे मुर्दे तको जीवित करके काल भगती दरडावे राम पाल सत गुरु की सर ना पावे दोरी मकर तार की तेरे हाथ में चाबी हो सत गुरु सत्लोक दवार की साहिब कबीर आजात मा तो है पुकारती तेरे सत्साहिब परमेश्वर ने स्वेम आकर के अपनी महिमा बताई अपने सच्छंड सत्लोक के विशे में स्वेम ही जानकारी दी उस परमेश्वर की वानी को ना समझ कर हमने उन संसकर्थ के ग्याताओं के उपर विश्वास जादा किया क्योंकि हम उन्हें वेदों और सद्गरंथों के ग्याता मान रहे थी जिस कारण से उन्होंने प्रमेश्वर कबीर साहिब वा अन्य संत महपुर्स जो प्रमेश्वर के शंपरक में आए थे उन्होंने फिर आँखों देखा विवरन जो अपने अमर्त वानी में किया था इन संसकर्थ के जानने वालों ने उन वानी को रिजेक्ट करवा दिया वो क्या कहते रहे कि ये तो ऐस इकसित थे ये संत इनको अक्सर ग्यान नहीं था इसलिए ये विद्वान नहीं और विद्वान बिना ग्यान नहीं हो सकता उनकी ऐसी थ्यूरी थी रिशियों और मेरिशियों की इन संतों ने हमें परमेश्वर ने कवीर परमेश्वर ने और साथ में जो उनके संपरक में उनका साक्षातकार दिन महापुरसों ने हुआ उन्होंने ये बताया है कि अक्सर ग्यान भासा का जो ग्यान है वो एक अलग चीज है और आत्म की तत्व ग्यान कोई और चीज है जैसे भासा का कारिय होता है अपने विचारों को दूसरे तक पहुंचा जिए अब जैसे कोई संसकर्ट जानता है वो संसकर्ट का विदवान है उसको इंगलिस नहीं आती है तो इंगलिस का विदवान वो नहीं है अर्थात वो फिर भी ग्यानी नहीं है और किसी को इंगलिस आती है तो उसको फिर मराठी नहीं आती है किसी को मराठी आती है तो उसको पंजाबी नहीं आती है किसी को पंजाबी आती है तो हिंदी भासा नहीं आती है प्रमात्मा का कहने का अतार पर ये है कि दो तत्व ग्यान है वो किसी भी लैंग्वेज में किसी भी भासा में हमें मिल जाए बात उस से बनेगी उस परमिश्वर के विशे में वो कैसा है कौन है कैसे उसकी प्राप्ती होती है ये तत्वग्यान ये सारग्यान ये वास्त्वग्यान हमें किसी भी भासा में मिल जाए वहीं से प्राप्त करने में हमारा हिद्ध होता है जैसे एक बहुत ही सुन्दर मटका गढ़ा रखा है उपर बहुत सुन्दर चितरकारी की हुई है और उसमें जल है नहीं उसके साथ में दूसरा गढ़ा रखा है वो पुराना सा गढ़ा नजर आ रहा है और उसमें सीतल जल भरा हुआ है तो हमने उस सीतल जल चाहिए ना कि उस घड़े की सुंदरता नहीं देखनी है कि क्या कहते है जैसे जैसे कुम्ब कुमारे का उपर चितर अनू हूपे वस्तु उसमें है नहीं तो जैसे जलवन कुहूपे जैसे सुन्दर चितरकार किया हुँ चितरकारी किया हुआ घड़ा उसमें पानी है नहीं तो यूजलस वो किसे काम का नहीं रेक वो पुराना सा घड़ा सिंपल सा साधारन से घड़े में जल मिल गया जयान बची इसी परकार उन मापरसों के अमरवानी सद्गरंथ जो उन्होंने अपनी आँखों देखा एफिडेवट दिया है वो साधारन सी भासा नजर आती थी पर इसमें वो अमरत भरा हुआ है और जिसने ये पता लग गया कि और जो इस उपर की चितरकारी को देखकर उसमें उलजे रहे वो महरसी कहलाते हुए भी आई विद्वान थे आपके समक्स महरसी दानंजी के विशे में इस दास ने जो निसकरस निकालके समाचार पत्रों में सीडिज की माद्यम से समाज तक पहुंचाया है बुदी जीवी समाज ने सब उठाकर देखे हैं वो परमाण मिलाए हैं तो आज कोई ये नहीं कह सकता के महरसी जिनों ने वो सद्गर्म्त देख लिये उसके दोरा रचा हुआ सत्यार प्रकास देख लिया इस द्रिश्टी को उन से पट लिया तो ये नहीं कह सकता महरसी दानंजी विद्वान था उससे तो बालक भी अच्छा दस वर्स का महरसी दानंजी ने लिखा कि सुरिया पर आदमी रहते हैं वहाँ बाग वगिचे भी है तो क्या वो विद्वान हो सकता है जो ऐसे आग के गोले पर भी और मुनुश बता रहा है कहने का भाव ये है कि उन महापुरसों को ने तो कोई आत्म ग्यान था ना को परमात्मा प्राप्ती थी और नहीं उनको कोई अक्सर ग्यान था के विए एक संसकर्थ के एक भासा का विद्वान होने मातर से परमात्मा का ग्यान नहीं हो जाता ऐसे ही अब सभी पंथों और इन महापुर्सों के विशे में इनके दोरा रची भी सब पुस्तकों को दास ने धहन किया फिर उन महापुर्सों की अमरवानी से मिलाया जिमने प्रमात्मा पाया और फिर सद्गरंसों में मिलाया तो इनके पास खक नहीं इनके पास खक नहीं है ये सब अपना जीवन भी विरत कर रहे हैं और साथ मैं भोली आत्माओं को भी पीछे लगा लिया क्योंकि हम आप सटूडेंट है आप विद्धार्थी है और विद्धार्थी को टीचर जो बताता है विद्धार्थी उसमें आना कानी नहीं करता अध्यापक ने जो पता बत्चावसी की रट लगा देता है क्योंकि वो उसको अपना गुरू मानता है और अध्यापक वही होता है जो सलेवस पढ़ाए सलेवस के अंदर से जो हमें ग्यान देता है वो ही टीचर अच्छा होता है और सलेवस से बाहर कोई नावल कथा सुनाता है तो वो टीचर ठीक नहीं वो सिख सिख ठीक नहीं अभी तक बर्माबिशनो महिस के विशे में पवितर हिंदू समाज में ये ग्यान एक लोग बेद चला रखा था विशनो महिस अजरौ अमर हैं ये सर्वे सवा हैं इनके कोई माता पिता नहीं है ये सभी ब्रमंडों के मालिध है अब इनी की हिस्टरी सीट में इनी की जीवन च्रीतनों में लिखा है कि ये तो नासवान है विशनु पराण में विशनो जी के विशे में शीव प्राण में, शीव जी और के विशे में, देवी भागुत माप्राण में, इन्प पर माविस्व के विशे में, बिलकुल निर्नाइक ज्यान, ये तक मकल अविनासी λέ़, हमारा तो जन्म मरतु होता हैं, हम सरवेश वर नहीं ये, बर मार को मता नहीं कहां से उत्पन हो ग एक बिर्मा उर्थ तो अभी तक जिससे भी हम बात करते है कि बिर्मा विश्णुमेश के माता पिता कौन है तो वो कहता है तेरा दिमाग खराब हो गया क्या ये तो अजरो हमर है ये तो सर्वा सक्तिमान है ये तो सर्वेश्वर है वो कहां से रट लगा रखी उन्होंने अब इन मापुर्षों के विशे में इन पुरानों का ही सहरा डेकर के ग्यान परचार विद्वानों ने किया कि विश्णु जी की महिमा है सिव पुरान में सिव जी की महिमा है दुर्गा प्राण में दुर्गा जी की महिमा है अर उनमें क्या लिखा है ये समाज तक नहीं पहुच सका अभ ये सामने आ रहा है तो एक बार तो धका सा लग रहा है लेकिन अब सिक-षिक समाज है अपने सद्गरंथों को तुरूंत देख लेता है और देख करके फिर दांतों तले उंगली दबाता है ये वगुन ये तो जोंका तू लिखा है हमें तो लोक वेद सुनाया गया था दंद कथा सुनाई गई थी मन घरत कहानिया सुनाई गई थी इसी परकार जब तक हमें स्वेम ग्यान नी होगा ये संत अपना न्यूए अंडोला बनाए रखेंगे ये ऐसे चकर कटाते रहेंगे इनको स्वेम ग्यान हैने ये प्रभूता के भूखे है और दुनिया को गुमरा करके दोसी हो रहे है इनको महापाप लगेगा अब कोई विक्ती जा रहा है उसको दिसागोई गल्ट बता दे उसके रस्ते से गुमरा कर दे तो उस जैसा पापी कोई नहीं होता इस अनमौल जी उनको बरबाद करकिया जा रहा है हम अपने सद्गरंथों के अनुसार साथ ना करेंगे और अधिकारी संत से उपदेश लेकर चलेंगे तो जीव सफनोगा नहीं तो आपका ये जीवन विरत हो जाएगा दास को कोई सौंक नहीं था यदि ये मारग इन संतों के पास होता तो दास बिलकुल शर्म दर्द नहीं करता और नहीं किसी के विशे में कोई टिपनी करता जब दास को सौंक ग्यान हुआ कि सचमुच इदर सब सास्तर के वरत ग्यान दिया जा रहा है और सद्गरंद कहते हैं कि सास्तर भी दित्याक का जो मनमानी फूजा करते हैं उनको कोई लाब नहीं होता बस इतना सा दास का उदेसे है जैसे एक समय एक कताँ आया करती कि एक बच्चा था शकूल में पढ़ता था उसने देखिया पटडी टूटी हुई है और रेल आ रही है उसमें हजारों यातरी है उसने अपना कमीज निकाल कर ऐसे दोर दोर से हिलाना सुरू कर दिया चिलाना स प्रौव विक्तियों कि याठरियों की जयान बचा दे आज दास कमीज निकाल कर हिला रहा है और कोई संकेत समन्ण जाएगा तो जयान बच जाएगी आंकरे इतना सा काम है बस नहीं तो उतर कर देख लो अपने सदगर्मतों में हम पेपरों में निकाल रहे हैं समाचार पत साधनों पे कोई मना नहीं किया इस परकार दास का प्रियतन देखो प्रमात्मा कब सफल करेगा ये होगा क्योंकि पहले तो अपने पुरू जैस इक सित है ये गुरू लोग अपसम लड़ा मारते थे हमें वो जूट बोलता है अपने मजब के बारे में ऐसे बोलता है अब अपने मजबों के इतियासों में ऐसा ही लिखा जैसा दास बोलता है इसलिए सब को सभी कारिये हो रहा है तो क्या बताते हैं सत्त गुरू बिन का हून पाया ग्ञाना ज्यूंतो था वुस छड़े किसाना गुरु बिन वेद पड़े सो प्राणी समझे न सारे रहे अग्यानी संथ के बिना सद्गुरु के बिना कोई भी सद्गरंतों को नहीं समझा सकता जिसमें पुन्यात्मा हो आपको ये पूरन ग्यान हो जाएगा तो आपको पर्थवी पर कोई संथ आज के दिन दिखाई नहीं देगा क्योंकि अब हम बालक हैं हमारी बुधी अभी तनी तयार नहीं है बक्ति मार्ग में तो हमने ये सभी संथ नजर आते हैं जिसने लाल पीले कपड़े पैन लिये दाड़ी बड़ा ली बाल रखा लिये या मूड मुडा लिया तलक लगा लिया माला पैर ली कोई डौंग करके गाम के गुरा बैठ गया दूना ला लिया या इसे नचार बाते हैं सीखली मिठी मिठी बात कथा सुनानी सीखली हमने सारे संथ नजर आते हैं क्योंकि हमारे पास उनको तोलने का उनको नापने का कोई आधार नहीं है जिसमें हमारे पास सद्गरंथों का ग्यान आधार हमारे पास होगा फिर उस आईयसाई मारक से हम उस फिते तना पढ़ेंगे इनको ये सारे कती विर्थ पाऊंगे आपको और उसलिए आपको इस सद्गरंथों के ग्यान से प्रिचित करना चाहता है ताकि तुम स्विम में निरने कर सको एक समय एक समय की बात है एक दो दो सेट थे उस छोटे भाई की मरत्यू होगी और छोटे भाई के दो पूतर थे उनकी ममी ने कहा के बेटा तुम्हारा पिता सिर पर रहा नहीं तुम बालको 17-18 सारा साल की आयू तुम्हारी है आप अपने ताउजी के साथ विवसाय में पार्टनर सिफ कर लो और बेटा उनके साथ काम सीख के फिर अपना काम नियारा कर लियो अभी तुम सफल नहीं हो पाओगे और मेरे पास ये लाल रखें पूतर ये लाल ले जाओ पैसा मेरे पास नहीं है आपके ताउजी से कहूँ कि इस पैसे को इस लालों को गिर्वी रखके है और हमारा इस्सा कर दे है दुनों बच्चे मां के दोवारा दिये हूए लालों को ले करके छुपा करके और कहा पोंचे दाउजी के पास और कहा ताओ जी हमारी माँ ने ऐसे ऐसे कहा है हमारे पिता जी रहे नहीं हम अभी बालक हैं 16 और 18 साल की आयू के और हमारे पास पैसा नहीं है ताओ जी मेरी माँ ने ये लाल दिये हैं मेरे पिता जी के समय के रखे हुए इनको आप गिर्वी रख लो और जब हमारा पैसा हो जाएगा हमारे पास हमें ने को छुडवा लेगी अब उसेठ ने बड़े उनके ताउजी ने देखा देखकर उन लालों को वापस ही उस पोर्टली में बांद कर उन बच्चों से दे दिया बेटा ये तो ले जाओ रख्याओ वापस ऐसी कोई बात नी और फिर कभी अवसकता पड़ेगी तो मैं इन लालों को मंगवा दूँगा अभी मेरी उधार बहुत चलती है आज़ो बेटा मेरे साथ तुम हिस्सा कर लो तो उन्होंने अपनी माँ से आके कहा माँ ताओ जी ने ऐसे ऐसे कहा है माँ ने कहा बेटा लाओ मुझे दे दो वापस और जब भी तुम्हें चाहिए सुरक्षित में लेंगे कभी ले ले लेना ये लालों में चौकस रखूंगी अब उताओ जी उन दोनों बच्चों को दूसरे सहरों में ले गया वहां से सामान खरीदा सौधा किया उन बच्चों के हाथों से उन लालों की का आदान परदान करवाना चाहा कि ताकि ये बच्चे सुन लाल से प्रीचित हो जाएं एक दिन उस सेट ने एक लाल दिया उन बच्चों को के लिए बेटा ये लाल उस सेट को दे कर आओ जिसे पचास हजार का सौदा हमने उधार लिया है उसको कहना कि हम अपना लाल छुडवा लेंगे और आपको पैसे दे जाएंगे दोनों बच्चे गए शेट से ताओ जी की कही भी बातों को दुराया शेट जी ने एक जोहरी बुलाया जोहरी से का के देखना ये लाल खरा है या खोटा है उस जोहरी ने का कि ये लाल नहीं है सेट जी ये तो लाल लड़ी है लाल तो नो करोड रुपे खा होता है और ये तो दो सो रुपे की भी गोन्या सेटन है वो लेक लाल लड़ी और सड़क पर फैंक दी गली में और कहा उन बच्चों से कि तुम्हारा ताउजी बेईमान हो गया है अब वो दोखे बाज हो गया है ऐसा आदमी तो नहीं था उसके मन में क्यों खोटाया उसने ये नकली लाल कैसे मेरे पास बेज़ दिया क्या वो मुझे ठगना चाता है ऐसी ऐसी कई उट पर टांग बाजते हैं कही अब लड़के वो दोनों बच्चे उस लाल को उठा और अपने ताओ जी के पास मायूस हो कर आए और कहन लगे ताओ जी वो सेट तो बहुत नकमा आदमी है उसने तो बहुत य बद्दर ब्याहार किया है और एक आदमी से पूचा पूछा कह देखना ये लाल है कि नहीं उसने कहा ये लाल नहीं है ये तो लालडी है और शेठ जी न ताओ जी बहुत गलत बाते हैं कि कि तुमरा ताओ जी बेएमान हो गया है क्या ऐसा विक्ती तो नहीं था वो अब उस उनके ताओ जी को पता था कि उसने कौन सी दवाई दी है बच्चों को उसको पता था कि सच मुच मैंने इनको लाल नहीं दिया था लालडी दी थी अब कहने ले बेटा हो मेरे से धोखा बन गया अरे लाल तो ये इधर रखा है भाई मेरे से गलती होगी बेटा ये लाल है ये ले जाओ और अब दिखाओ सेट को आप दोनों गई और कहे देना कि मेरे ताओ जी को दोखा लग गया सेट जी मेरे ताओ जी ऐसे आदमी नहीं है आप दोनों बच्चे गए और सेट जी से कहा देख सेट जी मेरे ताओ जी को दोखा लग गया था मेरे ताओ जी ऐसे विक्ती नहीं जैसे तू कह रहा था उन्होंने ना दोखे से लाल लडी दे दी लाल के दोखे में ये देखो देखो ये लाल दिया मेरे ताउ जी ने अब सेट जी ने फिर वो जहरी बुलाया जहरी ने का हाँ ये लाल है देखो ऐसा होता है लाल अब सेठा वेला दे przypadku तम्हारी आँकें आंहें, यह होता है लाल, अब वो लाल रख लिया सेठडी निया है, अब दुन्हों बच्चे आगे, अब बच्चों को भी पता लग गया लाल और लाल लड़ी का, जिसमें कितना उंत्र होता है, ख्षयठ जी आपने बच्चों बच् आके शेट जीन का जाओ पुतर अपनी माँ से वो लाल ले आओ और अब उनको गिर्वी रख देंगे उधार बहुत होगी पुतर दोनों बच्चे बागे गए कहा माँ ने पूछा आगे पुतर आजो बिटा खाना खाओ उनने का माँ खाना पिछ्छा खाएंगे पहले वो लाल दे कहा रखे हैं ताउजी ने लाल मंगाए हैं गनिवदार होगी है इनको गर्वी रखेंगे माँ ने का ले बेटा तुम्हारे लिए रखे थे ले जाओ वे जो किनो पोटली पकडा दी बच्चा थे बच्चों ने वही देख लिया कि देखते ने ये लाल है के लाल लडी क्या देखा उनने वह लाल नहीं था एक भी वह दो तिन डुड़े हैं रखे थे वह सारे लाल लडी थी अब उन बच्चों ने वही पटक दिये मा के सामने और कहा मा तुम्ही बहुत बोजी है ये तो लाल नहीं है लाल लडी है मा ये तो लाल लडी है ये तो दूसो रुपे की भी नही है अलाल तो नो करोड रुपे का होता है अब माता जी कहन लगी बेटा मुझे तो मालूम नहीं तेरे पिता जी के समय के रखे थे मैंने सोचा ला लियोंगे अब दोनों बच्चे ताउजी के पास आए और उस सेट को पता था कि ये बच्चे आप पैचान लेंगे मुझे कहना ना पड़ेगा अब दोनों बच्चे उना कर कहा ताउजी मेरी माँ ना वा बिल्कुल सीदी सादी सी है उसको बिचारी को पता है नहीं लालो कैसे होते है लाल लडी कैसे होते है ताउजी वो लाल नहीं थे वो तो लाल लडी है सारी की सारी अब सेट जी नहीं कहा बेटा ये उस दिन भी लालडी थी जिस दिन तुम मेरे पास लेकर आए थे और उस दिन अगर मैं कह देता ये लाल नहीं है तरी मा भी नहीं कहती कि मेरे शर्पर धनी नहीं रहा हमारा कोई है नहीं आगे पीछे इसलिए मैं हमारे लालों को भी लालडी बताना लाए कि सुक्र है बेटा तुम स्वम फैसला कर लिया तो अब ये दास ये चाता है कि ऐसा ग्यान देऊं समाज को कि ये आप स्वम निरने कर लो लाल और लाली का सत और ऐसत ग्यान का आप स्वम निरने कर सकें इसलिए दास ने दो तिन पुष्टे के बनाई हैं बुधी जीवी होगा उन दोनों को पढ़ने के बाद स्वम निरने कर लेगा और जिनोंने अनाड़ी पना करना है वो तो भगवानों के साथ भी ऐसी खसते रहे थे उनका तो इलाज प्रमात्मा ही करेगा तो इस परकार जब हम इस तत्व ग्यान से प्रिचित हो जाएंगे फिर हमें बिर्मा जी भी डगमग नहीं कर सकते आज इस दास का दस वरस का बच्चा जिसने दो वरस नाम लिये होगिर सत्संग सुन रहा है इन सब विद्वानों को फेल कर देगा दो मेंट में ऐसा ये ग्यान है क्योंकि ये ग्यान वह जो सद्गरंथों में हमारा पहले ही परमानी था और उन मापरसों नहीं परमात्मा साक्षात कर हुआ है उनकी अमर मानी में भी जोंका तो लिखा है लेकिन इसको हम समझ नहीं सके क्योंकि हमने गुरूँं के ब्रोसे छोड़ रहा खाता कि ये रिसीजन पढ़ रहे हैं सद्गरंथों को ये हमें उसमें से सब्लार्स करके सेधी भासा में हमारी लैंग्वेज में सुना रहे हैं हम इतना हीमत नहीं है कि उन सद्गरंथों को समन सके सद्गरंथों को वही समन सकता है जिस पर परमेश्वर की करपा हो दिए है तो परमेश्वर ने इस दास के उपर करपा की है नहीं तो दास पहले अनुमान पुजारी था शृषि किरसन जी से अतिरिक्त किसी सक्ती को नहीं मानता था, मंगलवार का वरत रखता था, जन्मास्टमी का वरत रखता था, गीता जी का नितपाट किया करता है, और जिसमें ये तत्वा ग्यान से प्रिचित हुआ तो बुरे नहीं लगते हैं, उनकी सतीथी का ग्यान हो गया, बिरमाभिश मुमें हिस हमें बुरे नही के कारण किस स्थीथी में है जैसे आज से साट साल पहले हिंदुस्तान में ऐसी इक सित्ता थी हम छोटे छोटे थे जब तो उसमें गाउं में कोई अधिकारी आता था शिर पर टोप पैन कहा करते ये अधिकारी तो क्या कहते थे ग्रामिन के साब आया हुआ है या एकोई SDM साब है जा कोई किसी नेहर मेक में कि आते थे उनको ये निमालों था या किस लेवल का साब है य diabetes साब है तो आज हम इस सठीती में हमना बगवान बगवान सुन है पर नो नभी रहो कुन साब बगवान की सठीती का है कितनी सक्ती है इन पर वो में तो इस तत्व ग्यानसिय ये पूरण निरने हो जाएगा आज हिंदुस्तान का बच्चा-बच्चा सिक्सित है उनको सब का पता है कि पटवारी की कितनी पाउर है तसिल्दार की क्या पाउर है SDM की क्या पाउर है DC की क्या पाउर है और कमिशनर की क्या पाउर है मंत्री की क्या पाउर है मुखे मंत्री की क्या पाउर है और परधान मंत्री क्या पाउर तो आप कोई बुरा नहीं लगता हमने कि ये छोटे करमचारी यादिकारी बुरे हैं लेकिन की सतीधी से प्रिचित होगे, हम पहले सीम लेवल की अप्लिकेशन और प्रटवारी कर दिया करते, वो पता कैसे कर सकता था, तो आज हम जो भगवान से प्रिचित होने से, तत्व ग्यान से प्रिचित होने से, हमने राम राम सुना है, हमने अल्ला गौड रब तो सुना है पर नियो ना भी रव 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 है कौन साथ जिससे हमारे हमारा सारा काम से रह तो वो पूरन ब्रम है सत्थ पूर से इसके साथ साथ इस तत्व ग्यान में अब आपको बताया जाएगा के बाइस लाख वर्स तप किया एक तपस्वी करन कहाया तपसे राज राज मद मानम फिर नर्ग ठेकाना पाया ये नियम है तपसे राज मद मानम जनम तीसरे सुकर सवानम तपेस्वरी सो नर्केश्वरी नर्केश्वरी तपेस्वरी सो राजेश्वरी राजेश्वरी सो नर केशवरी एक करन नाम का एक सादक था बाइस लाख वर्स तब किया उसने सोचा तेरे जैसा तपस्वी ना कोई हुआ ना हो सकता है और ये कुदरती बात है जिसने दस रुपे अधिक दान कर दिये उसमें वो एम होए बिना रहे को नी जिसने दो गुंटे ज्यादा वज़न क कर लिया वो ने सोचेगा तेरे जैसा सादक नहीं परमात्मा कहते हैं इस लफडे मनी पड़े अपना कल्यान करो बगती करो जितना करते हो आपके लिए है सास्तर अनकुल करते हो तो लाबदायक है सास्तर अनकुल विरूद करते हो तो विर्थ है तो इसी परकार उसने मान जा कि तेरे जैसा कोई तफस्वी नहीं हुआ तो उसका जब समय आया तो उसको पार्खत लेकर के विमान में बठा कर चले उसके मन का भर्म तोड़ने के लिए उन पार्खतों ने वहां रोक दिया विमान एक सथान पर जा के और कहा तपस्वी जी ये एक बहुत बड़ी सिला है बहुत लुम्बी चोड़ी उसके चारत तरफे गैलरी बना रखी ऐसे कहा कि इसमें एक परकर्मा दे कर आओ इस सिला की और फिर आगे चला जाएगा ये नियम है अब उसके घूमने लगा देखा उसके ठारा करोड ऐसे ऐसे करन तपस्वी इससे भी बड़े बड़े तपस्वी अपना नाम लिख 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 गए थे कि मैंने इतने लाग वरस् तब उसने तोबा बोली मेरे से तो ऐसे जाजल तपस्वी हो लिए मैं तो कह रहा था मेरे जैसा कोई तपस्वी नहीं फिर वहां जाकर धरमराज ने कहा इतना तुने तप किया है इतने वरस्तिरा राज बना राज भोग कर वापस गया तो कहा इप तो गधा बन और वो कहत तो जा अपना नरक में, पढ़ tokens नरक में जा गयए तो ऐसे कहने काताओ पिर ये हैं कि हमें सास्तर उलसाधना करने का सोख गणा चिट गया सास्तर उलसाधना बिल्कुल सिंपल ही ये, बिल्कुल सिंपल है इतनी आसान है कि इसमें आपने होट और जीव भी हिलानी को ना पर इसम ये करने नदिलना करे हूँ कज़े डाई गंटा पैट चाँ डाई गंटा नो कटी को लुसा द्रया जागा अल्ला नटल है और भक्ती करने ना वो सिम्रन अब दिया आपको आपकर के देखिए कितना कर पाओगे सतनाम के जाद को मन कभी दर बागएगा कभी दर बागएगा जैसे इसका कोई बिजली गिरगी और उस पर उटा काम किते करवा ले खड़ा हो को तब कर ले बारा साल तक उटा शरकर कर लेगा कावडलन की खातर फदर फदर वाँ पहुंस जागा अच्पारा में साड़े फड़े जाएंगे कते नहीं उल्टाटे और गिलकुल साधान सा नाम है नाम उटत नाम बैठत नाम सोवत जागवे नाम खाते नाम पीते नाम सेती लागवे जिन भी महापुरसों ने प्रमात्मा पाया उनने हाठी योग नहीं बताया ना कान बंद करके ना आखे बंद करके इन अनहदमा नहीं उल्टाया उन्होंने अपने कारिये भी किये बच्चों का पालन पोशन भी किया अपनी खेती की किसी निजूते बनाये से सुखदेव रिशी तीनों लोग फिर आवे उड़ा फिर अपक्सी की तरिया निमोक्स दवारा पावे और ऐसा हठ योगी भी फिर बढ़ बटका खावे यानि यहीं जनम रन के चक्कर में रह जाता है ना पावे युक्ति सब बदसार की सुखदेव नाम के एक मापरुस उनके अंदर पूरा जनम की कमाई से इतने से दीथी के आकास मोड़ जाता था तीनों लोकों में घूम आता था पर्थवी पर पातार लोक स्वर्ग लोक में पहुंच जाता था एक दन विश्मु लोक में पहुंच गया वहां पार्खदों ने उसको अंदर जाने से मना कर इक किसलिये कि तेरा गुरु को oraz नहीं है तब भग्वान विश्मु शे संपरक हुआ बग्वान विश्मु ने कहा कि सुक देव बिना गुरु के प्रानीका कि तटह Wallace और पूरा पूरे गुरु से बात बने गई एसे नहीं कोई वैसे पत्थर गुरु मान लिया या वैसे क अकली गुरु बना लिया पूर्ण संत से नाम लिजिए राजा जनक से उपदेश लिजिए वो आज के दिन पर त्वी पर हमारे लेवल के एक नमबर के गुरु है और शुकदेव जी ने राजा जनक से उपदेश लिया फिर दोबारा स्थ साधना की तो स्वर्ग तक जाने का अभी तभी वो अदिकारी हुआ अब क्या बताते हैं पांच नमक पांच वकत तो नमाज करें फिर करें स्याम को खुना और बिना बंदगी बोक बनेंगे रहें जुन्दम जुन्दम नमाज करना नमाज नित नियम करना जैसे पुटर गीता जी के की अमरवानी का नित करना एतध्याय या आधाज्याय जी के शुब आशिवात से पूरिव विश्व भर्मी 500 से भी जादा नाम दिख्षा केंद्र हैं जिन पर संत्रामपल जी महराज जी द्वारा ओनलाइन निशुल्ट नाम दिख्षा दी जा रही है अपने नस्दी की नाम दिख्षा केंद्र का पता करने के लिए संपर्क करें 8222-880541